गुद मॉर्निंग एव्रिवन, क्लास थ्री, आज हम लोग पढ़ेंगे हिंदी में पेज नमबर सिक्स्टी थ्री, लेशन नाइन पेज नमबर सिक्स्टी थ्री, लेशन नाइन शिर्शक है चला किसान किसान कौन होता है? किसान वह होता है जो खेतों में अन उगाता है किसान सुबा, शाम, सर्दी, गर्मी और बरसाथ हर मौसम में खेतों में काम करता है ताकि हमें अनाज मिले उन्ही के बदौलत हमें खाने को अन मिलता है और वो खेतों में मेहनत करता है और वो खुश हमेशा रहता है और इस मेहनत से उसे खुशी मिलती है तो इस कवीता में चला किसान कवीता में किसान के जीवन के विशह में बताया गया है तो चलिए हम लोग कवीता पढ़ते हैं सिर्पर पगडी कमर में धोती हलकंदे रख चला किसान बैल चल रहे आगे आगे लगते बिल्कुल सीधे सादे धरती मां की किस्मत जागे खेती करने चला किसान हलकंदे रख चला किसान सर्दी गर्मी या बरसात चाहे दिन हो चाहे रात लू आधी या जन्जावात मेहनत करना उसका काम हलकंदे रख चला किसान है उसका छोटा सा घर मिट्टी का पर लगे सुघर राजमहल से भी बढ़कर पाता उसमें व विश्राम हलकंदे रख चला किसान खुश हो जीभर छेड़े तान हल कंदे रख चला किसान तो इस कविता में किसान का जीवन कैसा है उसको बतलाया गया है जैसे कि आप चित्र में भी देख रहे हैं सीर पर पगड़ी है कमर में धोती है और कंदे पर हल है और इस तरह से वो बैलों को लेकर अपने खेतों की ओर जा रहा है बैल किसान के आगे आगे बहुत सीधे साधे होकर चल रहे हैं मतलब वो अपने मालिक की बात सुनते हैं आज्याकारी है और इस तरह से वे किसान के आगे आगे चल रहे हैं धर्ती मा की किसमत जागे खेती करने चला किसान यानि कि किसान जब धर्ती पर हल जोता है तो धर्ती मा की किसमत भी जाग जाती है यानि कि वहां से क्या होता है धर्ती से अनुपजता है है ना सर्दी गर्मी या बर्सात चाहे दिन हो चाहे रात किसान किसी भी मौसम की परवा नहीं करता है वो इतना महनती है कि चाहे वो सर्दी हो गर्मी हो बर्सात हो चाहे दिन हो या रात हो ठंड हो लू चल रही है जंजावात आधी तुफान चल रहा है वो किसी की परवा नहीं करता है क्योंकि उसका काम क्या है मेहनत करना है ना और इसलिए वो हर मौसम में अपने कंधों पर हल रखकर खेतों की ओर निकल पड़ता है हम लोग देखते हैं किसान का घर कैसा होता है है ना उसका घर आज किसान भी अमीर होते जा रहे हैं लेकिन पहले जबाने में हम लोग देखते हैं कि हम किसान का घर मिट्टी का होता था तो उसी को तुलना करके यहाँ पर बताया गया है है उसका छोटा सा घर मिट्टी का पर लगे सुघर यानि कि किसान का घर छोटा सा है मिट्टी का बना हुआ लेकिन वो भी बहुत सुंदर दिखाई देता है राज महल से भी बढ़कर पाता उसमें वह विश्राम यानि कि वो मिट्टी का घर छोटा सा ही है लेकिन किसान को वो घर राज महल से भी बढ़कर लगता है राजा का राज महल जहां एशो अराम की सारी सुवीधाएं होती है उससे भी बढ़कर उसे अपना घर प्यारा लगता है और वो वहाँ पर क्या करता है? विश्राम करता है है ना? और उसे बहुत ही वो घर आराम दायक लगता है और वहाँ वो आराम करता है और फिर अगली सुबा क्या करता है? कंदे पर हल रख कर खेतों की ओद निकल पड़ता है किसान जब अपने खेतों में काम करता है मशगूल होकर तब क्या होता है? वो कुछ-कुछ गुन-गुनाता है यानि उसको अपने काम से खुशी मिलती है और खुशी में क्या करता है तान छेड़ता है यानि कि गीतों को गुनगुनाता है गाता है गा गा कर काम करता है तो इस तरह से बताया गया है कि किसान बहुत ही मेहनती होते हैं मेहनत करने से उन्हें खुशी मिलती है और उस मेहनत क कफल हम सबों को मिलता है और जब हम खुश होते हैं तो किशान और भी खुश होता है तो इस तरह से इस कविता को आप अच्छी तरह से पढ़ेंगे और आपका होमक होगा इस कविता को चित्र के साथ कॉपी में लिखना और याद करना